हे गाइस, देखो जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि ये इसका पार्ट टू वीडियो है और इसका पार्ट वन वीडियो जो मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वहां से जाकर देख लेना, ठीक है। इस पार्ट टू वीडियो में आज हम लोग पढ़ेंगे सिंधु सभ्यता के बारे में, पूरा डिटेल से पढ़ेंगे सिंधु सभ्यता। और यहाँ पर इसके जितने भी क्वेश्चन होंगे, आप किसी भी, आप कोई भी एग्जाम देते हो, जैसे एसएससी भी कोई एग्जाम हो या फिर एमपी पुलिस, दिल्ली पुलिस या फिर यूपी पुलिस, कोई भी क्वेश्चन हो आप यहाँ से सॉल्व कर ले जाओगे, ठीक है। पूरा एकदम डिटेल्स में आपको सिंधु सभ्यता के बारे में क्वेश्चन जो यानी एग्जाम में आए हैं वो भी यहाँ पर आपको कवर हो जाएंगे, ठीक है, और थ्योरी साथ में कवर हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला मान लेते हैं ये इंडिया का मैप है और जस्ट वन सेकेंड, ये अगड़म बगड़म जो भी बना है आप इसको मान लेना कि ये इंडिया का मैप है। और ये इधर आपका क्या हो गया, पाकिस्तान हो गया। तो यहाँ पर पहले ये पूरा पाकिस्तान इंडिया पूरा पहले एक ही था, ठीक है। तो अब यहाँ पर सबसे पहले आपको हम दिशा बता देते हैं। ये पूरब दिशा हो गया, ये उत्तर दिशा हो गया और ये पश्चिम दिशा हो गया और नीचे हो गया आपका दक्षिण दिशा हो गया, ठीक है। तो अगर हम आपसे बात करें कि उत्तरी दिशा में इसका विस्तार कहाँ तक था, यानी सिंधु सभ्यता का उत्तरी दिशा में विस्तार जो था वो मांडा तक था। मांडा आपका कहाँ था, पाकिस्तान सॉरी जम्मू कश्मीर में था, ठीक है। तो ये जम्मू कश्मीर हो गया आपका। उसके बाद यानी कि पाकिस्तान में, यानी इसका अगर पूछा जाए कि इसका जो पश्चिमी विस्तार है वो कहाँ तक है, तो ये है आपका सुतका गंडोर, सुतका गंडोर है, सुतका गंडोर हो गया। और उसके बाद एक यहाँ तक आपका जो महाराष्ट्र हो गया, इस महाराष्ट्र में एक आपका था, इसका नाम था दायमा बाग। तो दायमा बाग आपका कहाँ है, ये आपका हो गया महाराष्ट्र में। उसके बाद एक था उत्तर प्रदेश में, यहाँ पर आलमगीर, इसका नाम था आलमगीर तक, ठीक है। उत्तर प्रदेश दिल्ली के पास में यहीं पर था, ठीक है। तो ये पूरा मिला के अगर देखा जाए, जिसका अगले कलर कर लेते हैं, इसको कलर ले लेते हैं ये वाला। तो देखो अगर इसको पूरा देखा जाए तो इन तीनों को मिला के इसका जो साइज बनता है वो त्रिभुज के जैसा बनता है, ठीक है, यानी त्रिभुजाकार है। तो अगर पूछा जाए यानी कि जो हमारा सिंधु सभ्यता था उसका साइज कैसा था, तो उसका साइज था, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, उसका साइज था त्रिभुजाकार, यानी त्रिभुज के आकार का था हमारा सिंधु सभ्यता। अब यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, ये आपका क्या हो गया, पूर्वी हो गया, पूर्वी दिशा हो गया, और ये इसका हो गया दक्षिणी विस्तार हो गया, और वो आपका हो गया पश्चिमी विस्तार, ठीक है। अब यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा किस नदी के किनारे है, तो आलमगीर आपका हिंडन नदी के किनारे है, हिंडन नदी के किनारे है। और दायमाबाग आपका प्रवरा नदी बोले, अगर ऑप्शन में प्रवरा नदी हो तो प्रवरा नदी टिक करना है, और अगर गोदावरी हो, क्योंकि इसको प्रवरा नदी बोलते हैं, तो गोदावरी या प्रवरा नदी ये दोनों टिक कर लेना। अगर इनमें से कोई एक ही दिया रहेगा तो वही आपको टिक करना है, ठीक है। उसके बाद जो सुतका गंडोर है ये आपका है दास्क नदी किनारे, और ये है पाकिस्तान में, दास्क नदी के किनारे है। और जो मांडा है ये है चिनाब नदी किनारे, चिनाब नदी के किनारे है, ठीक है। और ये जम्मू कश्मीर में पड़ता है, ये यूपी यूपी में पड़ता है, दायमाबाग महाराष्ट्र में पड़ता है, और ये आपका दास्क नदी और ये आपका जो सुतका गंडोर है ये आपका पाकिस्तान पड़ जाता है, ठीक है। तो I think आपको सिंधु सभ्यता के बारे में इसका जो विस्तार है ये आपको पता चल गया होगा। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन पर आते हैं। वो सबसे पहले है कि पुरातात्विक स्थल जो सुरकोटदा है, इस ये किस राज्य से, किस राज्य में स्थित है? ये एसएससी सीपीओ 2019 में क्वेश्चन पूछा गया था, नौ दिसंबर को जो एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था कि सुरकोटदा जो है ये किस राज्य में है, आपको राज्य का नाम बताना है। तो देखो मैं आपको बता देता हूँ, देखो ये हमारा पूरा भारत, और जस्ट वन सेकंड इसको बना लेते हैं। ये है पूरा हमारा भारत, और इस भारत में यहाँ पर, यहाँ पर आपका सुरकोटदा है। ये कहाँ पर है? यहाँ पे है सुरकोटदा। जस्ट वन सेकंड इसका कलर चेंज कर लेते हैं। तो ये है हमारा सुरकोटदा है। उसके बाद इसके जस्ट ऊपर यहाँ पर है, यहाँ पर इसको बोलेंगे हम लोग धौलावीरा है, धौलावीरा, ठीक है। इसके साथ में जितने भी इसके आसपास एरिया हैं उनको भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर है आपका रंगपुर, क्या है यहाँ पर? रंगपुर है। और यहाँ पर क्या है आपका? लोथल है, लोथल। ये जितने भी स्थान मैंने आपको बताया है ये सभी स्थान क्या है? सिंधु सभ्यता के हैं, क्योंकि सुरकोटदा जो स्थल है ये भी सिंधु सभ्यता के एक स्थल है। और यहाँ पर ये जो है ये पूरा हम लोग इसको बोलते हैं गुजरात, ठीक है। तो ये हमारा गुजरात है। तो क्वेश्चन पूछा गया था किस राज्य में है, तो हमारा गुजरात राज्य में है। सुरकोटदा ये हमारा हड़प्पा सभ्यता का एक स्थल है, ठीक है। इसके साथ में धौलावीरा भी मिला था यहाँ पर, और रंगपुर भी मिला था, लोथल भी मिला था। अब मैं आपको इनके बारे में पहले डिटेल्स बताता हूँ, ठीक है। तो चलो सबसे पहले मैं आपको सुरकोटदा के बारे में बता देता हूँ कि ये जो हमारा सुरकोटदा है, सुरकोटदा है, यहाँ पे मिला क्या? देखो यहाँ पर घोड़ा का कंकाल मिला है, घोड़ा का कंकाल मिला है, ठीक है। और यहाँ पर क्या मिला है? कलश समाधान मिला है, ठीक है। कलश समाधान क्या होता है? कलश समाधान, समाधान का मतलब होता है जो मर जाते हैं, यानी लाश को दफनाने की जो परंपरा होती है उसी को हम समाधान बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ से कलश समाधान मिला है। और इसके साथ में ये आपका जो रंगपुर है, इस रंगपुर में क्या मिला है? धान की भूसी मिली है। धान की भूसी का साक्ष्य कहाँ पर मिला है? रंगपुर में मिला है। और ये जो हमारा लोथल है, ये तो हड़प्पा सभ्यता का बहुत महत्वपूर्ण स्थल था, क्योंकि यहाँ पर ये पहली बात तो लोथल है कहाँ, तो यहाँ पर जस्ट सेकंड इसका कलर चेंज कर लेते हैं और बता देते हैं। देखो लोथल जो है, लोथल ये भोगवा नदी के किनारे है। भोगवा नदी, क्वेश्चन पूछता है किस नदी के किनारे है, तो भोगवा नदी के किनारे है। और यहाँ पर मिला क्या है, और यहाँ पर क्या होता था, व्यापार होता था, ठीक है। ये एक व्यापारिक केंद्र था, इसको बोल सकते हो कि ये हड़प्पा सभ्यता का एक व्यापारिक केंद्र था। यहाँ पर क्या मिला है? सी पोर्ट मिला है। सी पोर्ट क्या होता है? सी पोर्ट का मतलब होता है जो बंदरगाह होते हैं, ठीक है। ये एक बंदरगाह था। बंदरगाह का मतलब होता है जहां पर समुद्र के किनारे जो स्थान होता है, जहां पर जहाज वगैरह रुकते हैं, वो बंदरगाह होता है। इसी को पत्तन बोला जाता है। तो पत्तन या बोल दो या बंदरगाह बोल दो या फिर गोदीवारा, गोदीवारा। तो गोदीवारा कहाँ था, तो आपको बता देना है कि गुजरात में, गुजरात के लोथल में था, ठीक है। गोदीवारा इसको कहते हैं। अच्छा, ये व्यापारिक केंद्र था, मतलब कि यहाँ पर व्यापार हुआ करता था यहाँ से, ठीक है। क्यों, ये कैसे पता चलता है? यहाँ पर एक फारस का मुहर मिला है, फारस का मुहर मिला है। तो जब फारस का मुहर मिला है, इसी से पता चल जाता है कि लगभग लगभग यहाँ पर फारस के मुहर कैसे आएंगे, यानी कि कुछ ना कुछ यहाँ पर आदान प्रदान हुआ होगा। इस वजह से इससे यहाँ से पता चलता है कि अच्छा यहाँ पर ये व्यापार भी हुआ करता था, ठीक है। तो इसलिए इसको व्यापारिक केंद्र बोलते हैं। सबसे बड़ा व्यापारिक केंद्र आपका लोथल ही है, जो कि गुजरात में आपके है। धौलावीरा, धौलावीरा जो है ये, ये सिंधु सभ्यता का बहुत बड़ा स्थल था, बहुत बड़ा स्थल था। यानी कि सिंधु सभ्यता में अब तक में जितने भी सबसे बड़े बड़े स्थल यानी मिले हैं, उनमें से ये दूसरा नंबर पर है। पहले नंबर पर राखीगढ़ी है, दूसरे नंबर का सबसे बड़ा स्थल यही है, ठीक है, धौलावीरा। सुरकोटदा, सुरकोटदा में घोड़ा का कंकाल मिला है, कलश समाधान मिला है। और यह जो आपका लोथल है, यहाँ पर युगल समाधान मिला है। क्या मिला है? युगल समाधान। युगल समाधान का मतलब होता है कि कुछ कुछ जगह देखा गया है कि यहाँ पर जो कंकाल मिले हैं वहां पे दो दो, युगल का मतलब होता है जुड़वा, यानी कि जुड़वा लाश मिले हैं। इससे पता चलता है कि लगभग लगभग यहाँ पे हो सकता है शायद यहाँ पर सती प्रथा रहा हो, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर सती प्रथा होता तो वहां पे जितने भी लाश मिलते सब में वहां पर युगल समाधान यानी जुड़वा जुड़वा मिलते, लेकिन दो तीन ऐसे, दो तीन ही ऐसे आ, मतलब कि लाश मिले हैं जहां पर डबल डबल यानी कि जुड़वा यानी दाह संस्कार किया गया था, ठीक है। ऐसा यहाँ पर इसलिए भी कहा जा सकता है, मतलब ऐसा नहीं कि यहाँ पर सती प्रथा रहा होगा, बस मतलब थोड़ा बहुत ऐसा शक किया जा सकता है, बट यहाँ पे वास्तव में शायद नहीं था, ठीक है। देखो ये क्या है, सिंधु सभ्यता का यही एकमात्र ऐसा जगह था जहाँ पे हर तरह के अंतिम संस्कार हुआ करते थे। जैसे युगल समाधान होता था, दफना दफनाए भी जाते थे, या फिर कलश समाधान भी होता था, जलाए भी जाते थे। ऐसा इसलिए होता था क्यों, क्योंकि यहाँ ये लोथल जो था ये बहुत बड़ा व्यापारिक क्षेत्र था, तो हर तरह के लोग यहाँ पर आते जाते थे, हर धर्म के लोग यहाँ पर आते थे, हर विचारधारा के लोग आते थे और वहीं पे बस जाते थे। तो जब वो मरते थे तो उनको हर तरीके से हर मतलब हर इंसान अपने अपने परम परंपरा के अकॉर्डिंग यानी दफनाया किया करता था, ठीक है। तो यहाँ पे हर तरह के दाह संस्कार आपको मिल जाएंगे। तो ये मैंने आपको डिटेल में बता दिया है इस यानी गुजरात में जितने भी स्थल मिले हैं सबके बारे में और कहाँ पे क्या मिला है, इसको मैंने आपको डिटेल में बता दिया, ठीक है। और मैंने आपको मैप में भी पूरा बता दिया है। तो चलिए अब हम लोग अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो देखो भैया, अगला क्वेश्चन पढ़ने से पहले यहाँ पर कुछ इसके बारे में लिखा गया है कि सुरकोटदा है गुजरात के कच्छ में है। कहाँ पर है? गुजरात के कच्छ में स्थित हड़प्पा कालीन एक सभ्यता है। यहाँ से घोड़े के हड्डियों के साक्ष्य मिले हैं। गुजरात में स्थित जो धौलावीरा है, अभी जो मैंने आपको बताया है धौलावीरा, ये हड़प्पा सभ्यता का एक स्थल है, ये भी मैंने आपको बता दिया है। इसकी जो खोज है वो अठा यानी उन्नीस सौ सड़सठ से अड़सठ में जेपी जोशी ने किया था। किसने किया था? जेपी जोशी ने किया था, ये याद रखना, ठीक है। उसके बाद अगला जो क्वेश्चन है वो है कि वर्ष 1944 में भारतीय पुरातत्व जो सर्वेक्षण है इसके महानिदेशक के रूप में किसने पदभार और हड़प्पा की खुदाई का जिम्मा लिया था? देखो यानी कि हड़प्पा की खुदाई जो हुई थी, आपको बता देते हैं कि हड़प्पा की जो खुदाई है ये 1921 ईस्वी में किसने किया था? दयाराम साहनी ने किया था। दयाराम साहनी ने इसकी किया था। लेकिन उस समय जो यानी कि जो पुरातत्व, ये क्या होता है सबसे आप पहले बता बता दूं कि भारतीय पुरातत्व जो सर्वेक्षण होता है इसको, इसकी जो स्थापना थी वो किसने किया था? 1861 ईस्वी में। इसको मैंने इसके पहले वाले वीडियो में बताया था कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण, इसको इंग्लिश में बोलते हैं आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम लोग ए एस आई बोल देते हैं, A for archaeological, S for survey of India. इस, इसकी जो खोज है यानी इसकी जो स्थापना है वो किसने अठारह सौ इकसठ ईस्वी में कनिंघम ने किया था, ठीक है। लेकिन अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए, देखो आपको यहाँ पर फंसा देंगे, अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि ये बताओ पुरातात्विक विभाग चालू किसने किया, तो लॉर्ड कर्जन ने किया। वही लॉर्ड कर्जन जिन्होंने बंगाल विभाजन किया था।
ठीक है, तो लॉर्ड कर्जन आपको बता देना है। लेकिन अगर पूछा जाए कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना किसने किया, 1861 ईस्वी में कनिंघम ने किया था। और यही भारतीय पुरातत्व के जो प्रथम महानिदेशक थे, प्रथम महानिदेशक, ये यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा गया था एक बार कि ये बताओ कि जो इसके भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के प्रथम जो महानिदेशक थे वो कौन थे, तो कनिंघम थे। ठीक है, कनिंघम थे। और अगर पूछा जाए क्वेश्चन कि प्रथम महिला, प्रथम महिला महानिदेशक कौन थी, प्रथम महिला महानिदेशक, महानिदेशक, तो प्रथम महिला महानिदेशक का नाम था, ये था देवाला मित्रा। क्या था? देवाला मित्रा था। और 1981 के, 1981 के आसपास इनको बनाया गया था। ठीक है, प्रथम महिला महानिदेशक यही बनी थी। और अगर पूछ लिया जाए कि इसके वर्तमान, यानी वर्तमान में जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के जो महानिदेशक हैं, वर्तमान महानिदेशक जो हैं वो कौन है, तो वर्तमान में है वी विद्यावती है। कौन है? वी विद्यावती है। ये जो वी विद्यावती हैं, ये एक आईएएस ऑफिसर है। उन्नीस सौ इक्यानवे बैच की, उन्नीस सौ इक्यानवे बैच की जो कर्नाटक कैडर की, कर्नाटक कैडर की ये एक आईएएस ऑफिसर है और इन्हें जो वर्तमान महानिदेशक है उनको नियुक्त किया गया है। वैसे जनरली अब देखा जाता है कि जितने भी भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के जो महानिदेशक अब जो बनाए जाते हैं वो ज्यादातर यही देखा गया है कि आईएएस ऑफिसर ही बनाए जाते हैं, यानी आईएएस ऑफिसर को ही बनाया जाता है इसके जो महानिदेशक होते हैं। ठीक है, तो जैसे कि वर्तमान में देख लो आप वी विद्यावती हैं। ठीक है, और आपसे बता दूं कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण क्या होता है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का मतलब होता है कि हमारे देश में जितने भी पुरातात्विक स्थल हैं, जितने भी पुराने पुराने स्थल हैं, जैसे कि अभी अभी हाल ही में आप देख रहे हो कि जो राम मंदिर बना है, राम मंदिर कितना विवादित स्थल था। यहाँ पर कहते थे कि बाबरी मस्जिद है, इसके बाबरी मस्जिद बनाया गया था, उसके नीचे राम मंदिर था, उसके ऊपर यानी कि बाबरी मस्जिद बना दिया गया है। तो यानी कि कोर्ट में जब ये, जब सुप्रीम कोर्ट में केस गया था तो वहां पर सुप्रीम कोर्ट ने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को ये आदेश दिया था कि जाओ और वहां पे जाके स्टडी करो, यानी उसके नीचे जाके चेक करो, खुदाई करो, मतलब जो भी जाके वहां पे स्टडी करो जाके, क्या वहां पर देखो जाके क्या सच में वहां राम मंदिर पहले था या नहीं था। तो उसी इसी इसी जब भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने जाके वहां पर इसका अध्ययन किया, जांच किया जाके, तो इसी इन्हीं के रिपोर्ट के आधार पर यानी सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया था। तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का यही काम होता है ज्ञान यानी कि जो ज्ञान वापी वापी जैसे जो विवाद हुआ था उसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण को यानी कि कहा था कि जाओ वहां पे जाके सर्वे करो, चेक करो जाके वहां पर क्या मामला है, ठीक है, उसकी जानकारी दे दो।
दो जाके साक्ष्य क्या है, ठीक है। तो इसका काम ये होता है कि पुरातात्विक जो स्थल होते हैं उनका जाके स्टडी करना, उनका देखभाल करना, उनकी सुरक्षा करना, यही सब इनका काम होता है, ठीक है। तो I think आप इसके बारे में समझ गए होंगे। अब यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि भारतीय पुरातत्व जो सर्वेक्षण है 1944 में, मतलब देखो हड़प्पा सभ्यता की खुदाई 1921 ईस्वी में दयाराम साहनी ने किया था, लेकिन क्वेश्चन क्या पूछ रहा है इसको पहले समझ लो। ये क्वेश्चन एसएससी सीपीओ में 2019 में पूछा गया था। देखो क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि देखो क्योंकि हड़प्पा सभ्यता की जो खुदाई है 1921 ईस्वी में होता है, और ऐसा नहीं कि एक ही साल में इसकी खुदाई हो गया और पूरा काम खत्म हो गया, नहीं, हड़प्पा सभ्यता की खुदाई बहुत दिनों तक चलती रही, कई सालों तक चलता रहा, ठीक है। और तो वही क्वेश्चन पूछा गया है कि शुरुआत तो इसको 1921 ईस्वी में हुई थी, लेकिन ये हमें बताओ कि 1944 ईस्वी में जब इसकी खुदाई हो रही थी तो उस समय जो भारतीय पुरातत्व, पुरातत्व, पुरातत्व सर्वेक्षण के जो महानिदेशक थे वो कौन थे, ये ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है। तो उस समय जो थे वो थे हमारे एम व्हीलर थे। इनका पूरा नाम क्या है, मार्टिमर, मार्टिमर व्हीलर। कौन थे हमारे 1944 में मार्टिमर व्हीलर थे। लेकिन जिस समय 1921 ईस्वी में इस समय जब यानी खुदाई हुई थी तो इस समय कौन थे, जॉन मार्शल थे। महानिदेशक कौन थे, जॉन मार्शल थे। देखो 1944 में वो थे जॉन मार्शल जो थे 1902 ईस्वी से लेकर 1928 ईस्वी तक इसके महानिदेशक थे, ठीक है, इस पुरातात्विक विभाग के। और उसके बाद जब 1944 आया तो उस समय महानिदेशक कौन थे हमारे, मार्टिमर व्हीलर। तो याद रखना 1944 में जब 1921 में इसकी खुदाई हुई थी उस समय जॉन मार्शल थे। तो हड़प्पा की खुदाई जो था वो दयाराम साहनी ने किया था, लेकिन सबसे पहले जब हड़प्पा की खोज की गई थी तो उसका सर्वेक्षण करने का काम किसने किया था, आ, इसी कनिंघम ने किया था, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन पूछे कि हड़प्पा सबसे पहले जो सर्वेक्षण करने का काम किया था वो किसने किया था, जाके कनिंघम ने किया था। I think आपको इसके बारे में डिटेल मैंने आपको बता दिया है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, इसको मिटा देते हैं। यहाँ पर लिखा है एम व्हीलर मतलब मार्टिमर व्हीलर ने वर्ष 1944 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक के रूप में पदभार संभाला। मार्टिमर व्हीलर ने अपने कार्यकाल के दौरान हड़प्पा, आरिकामेडु, ब्रह्मगिरी जैसे ऐतिहासिक स्थलों की खुदाई करवाई थी। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना जो है अठारह सौ इकसठ ईस्वी में अलेक्जेंडर कनिंघम ने किया था। कनिंघम इसके प्रथम महानिदेशक थे और ये क्वेश्चन यूपीएससी में पूछा गया था, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा स्थल हरियाणा में है? मतलब जो इसमें से जो है वो हड़प्पा स्थल तो है, सभी हड़प्पा स्थल हैं। अब इसमें ये पूछा गया है एसएससी सीजीएल 12 अप्रैल 2022 में, अभी हाल ही में 2022 में पूछा गया था। तो देखो ये आपका है भारत है, ठीक है। अब यहाँ पर मान के चलते हैं ये हरियाणा हो गया मान लेते हैं, ठीक है, बस मान ही लो, ठीक है। और यहाँ पे मान लो हरियाणा है, हरियाणा में एक जगह है हिसार जिला है, हिसार नाम का जिला है, उस हिसार जिला में हमारा है राखी गढ़ी। क्या है? राखी गढ़ी है। इस हिसार जिला में क्या है? राखी गढ़ी है। लोथल तो आपका गुजरात हो गया, धौलावीरा आपका गुजरात हो गया, तो ये दोनों ऑप्शन आपके हो ही नहीं सकते, ऐसे समझ लो। कालीबंगा या राखी गढ़ी हो सकता है, तो राखी गढ़ी आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। ये क्या है? हिसार जिला में है, हरियाणा के हिसार जिला में है। अब राखी गढ़ी में और क्या क्या मिला है मैं आपको बता देता हूँ। देखो, यानी कि सबसे पहले यहाँ से अगर क्वेश्चन राखी गढ़ी से पूछा जाएगा तो बस यही पूछा जाएगा कि सबसे बड़ा सिंधु सभ्यता का जो सबसे बड़ा जगह है वो कौन सा है? हमारा राखी गढ़ी है। सबसे बड़ा सिंधु सभ्यता में अब तक में जितने भी स्थल खोदे गए हैं उनमें खोजे गए हैं उनमें सबसे बड़ा जगह कौन है? राखी गढ़ी है। अब ये सबसे बड़ा है तो दूसरे नंबर कौन है? तो दूसरे नंबर में सबसे बड़ा जो जगह है वो हमारा धौलावीरा है। कौन है? धौलावीरा है। और तीसरे नंबर कौन है? तीसरा नंबर, तीसरे नंबर पर जो है वो मोहनजोदड़ो है, मोहनजोदड़ो है, ठीक है। और चौथे नंबर पर हमारा क्या है? चौथे नंबर पर, चौथे नंबर पर सबसे बड़ा जो स्थल है वो कौन से हमारा? हड़प्पा है। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो ये दोनों कहाँ पर है? पाकिस्तान में है, प्रेजेंट टाइम में भी पाकिस्तान में, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पर क्वेश्चन आपसे ये पूछेगा कि ये बताओ कि सबसे, यानी कि जो सिंधु सभ्यता का सबसे बड़ा शहर कौन सा है, तो आपको बताना है मोहनजोदड़ो है। सबसे बड़ा शहर मोहनजोदड़ो है। लेकिन अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि सबसे बड़ा जगह कौन सा है तो वो राखी गढ़ी है। सिंधु सभ्यता में जितने भी स्थल मिले हैं, लगभग साढ़े तीन सौ शहर करीबन मिले हैं, उन साढ़े तीन सौ में से कम से कम दो सौ शहर तो आपके गुजरात में ही मिले हैं, यानी सबसे ज्यादा गुजरात में थे। तो यहाँ से बस आपको क्वेश्चन यही पूछेगा। उसके बाद ये जो कालीबंगा है ये कहाँ पर है? ये तो कालीबंगा आपका राजस्थान में है, ये आपका है राजस्थान। ये साइड में देख रहे हो ना, ये राजस्थान है, यहीं पे है हमारा कालीबंगा, ठीक है। एक कालीबंगा राजस्थान में एक जिला है हनुमानगढ़ी, हनुमानगढ़ी है, इसी हनुमानगढ़ी जिला में हमारा कालीबंगा है, ठीक है। अब आपको हम कालीबंगा के बारे में अच्छा बता देते हैं। देखो अब यहाँ पर सबसे पहले हरियाणा में और देख लेते हैं। ये जो हमारा राखी गढ़ी है ये कहाँ पे है? हरियाणा में। हरियाणा में एक और मिला था, बनवाली नाम का जगह मिला है, बनवाली। यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, ये है कहाँ? तो सबसे पहले ये रंगोई नदी के किनारे है, रंगोई नदी के किनारे है। इसकी खोज किसने किया था? इसका कलर चेंज कर लेते हैं, अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि इसकी खोज किसने किया, तो इसकी खोज रविंद्र सिंह ने किया था। किसके, किसने किया था? रविंद्र सिंह ने किया। मतलब कि ये जो बनवाली है ना, यही एक ऐसा जगह है हड़प्पा सभ्यता में, ये एक ऐसा जगह है जहां पे सब कुछ ऊबड़ खाबड़ मिला है। मतलब समझ रहे हो, देखो वैसे तो हड़प्पा सभ्यता में सभी सब लोग थे, वहां पे जितनी भी नालियां मिलती थी ढकी हुई नालियां मिलती थी, सड़क जो मिलते थे वो एकदम समता यानी समकोण पर सड़क मिलते थे, है ना, मतलब एकदम साफ सुथरे मिलते थे, सब कुछ मिलते थे। लेकिन हरियाणा में हड़प्पा सभ्यता का एक बनवाली एक ऐसा जगह था जहां पर कुछ भी शुद्ध से ठीक ठाक नहीं मिला है, सब कुछ ऊट पटांग मिला है। वहां के अगर नालियां देखो, सड़कें देखो, टेढ़ी मेढ़ी नालियां ढकी हुई नहीं थी और सड़कें सीधी नहीं थी, टेढ़ी मेढ़ी थी। और यहाँ पर जो मिला है वो आपको जो याद रखना है, जस्ट वन सेकंड, आपको जो यहाँ पे याद रखना है वो क्या मिले हैं, हल के साक्ष्य मिले हैं, हल के साक्ष्य मिले हैं। देखो हल के यहाँ पे साक्ष्य तो मिले हैं, लेकिन कृषि के यहाँ पे कोई भी साक्ष्य नहीं मिला है। हल के साक्ष्य मिले हैं लेकिन कृषि का कोई भी साक्ष्य नहीं मिला है। और ये जो हल का साक्ष्य मिला है ये कैसे बना हुआ था, ये टेरा टेराकोटा का बना हुआ था। टेराकोटा किसको बोलते हैं, मिट्टी को बोलते हैं, ठीक है। मिट्टी का बना हुआ हल का साक्ष्य मिला है, यानी कि मिट्टी का बना हुआ हल मिला हुआ था, ठीक है। तो I think मैंने हरियाणा में आपको दोनों स्थल बता दिए हैं जो आपके हड़प्पा सभ्यता में थे। और अब आ जाते हैं राजस्थान। राजस्थान में हनुमानगढ़ जिला में कालीबंगा था। अब कालीबंगा में और क्या-क्या मिला है, जस्ट वन सेकंड, यहाँ से थोड़ा सा कीड़ा मकोड़ा हम लोग इसको साफ कर देते हैं, ठीक है। कालीबंगा, कालीबंगा में और क्या-क्या मिला है, जस्ट वन सेकेंड। तो इतना ऐसा करते हैं, इतना तो I think आपने लिख लिया होगा, या अगर नहीं लिखे हो तो आप लिख लो, मैं इस पूरे को मिटा देता हूँ। अब यहाँ पे मैंने सब चीज सब यानी सबके बारे में बता दिया है। लोथल के बारे में मैंने आपको पहले बता दिया, धौलावीरा के बारे में आपको पहले बता दिया, राखीगढ़ी मैंने आपको बता दिया, बचा कालीबंगा। कालीबंगा के बारे में डिटेल्स यहाँ पर पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो ये है कालीबंगा, और इस कालीबंगा में क्या क्या मिला है, पहली बात ये है कहाँ, हनुमान, हनुमानगढ़ जिला में है, हनुमानगढ़ जिला में है। ये कहाँ पर है, तो ये राजस्थान में है। उसके बाद यहाँ पर मिला क्या क्या है, तो एक तो यहाँ पर मिला है, अच्छा कालीबंगा इसका नाम क्यों पड़ा, क्योंकि यहाँ पर काली चूड़ियां मिली थी, ठीक है। काली चूड़ियां मिलने की वजह से इसका नाम कालीबंगा बता दिया गया, ठीक है। यहाँ पर एक तो भैया चूड़ी के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है, चूड़ी के साक्ष्य मिले हैं। उसके बाद और ये चूड़ी के, चूड़ी कैसे थे, तांबे के थे और काले काले कलर के थे, ठीक है, चूड़ी काले काले कलर के थे, इसलिए इसको काले कालीबंगा कह दिया गया है। इसका उत्खनन किसने किया था, मतलब इसको खोदने का काम किसने किया था, तो एक तो बी के थापड़ है, बी के थापड़, और एक है वीवी लाल, वीवी लाल है, ठीक है। इन दोनों ने इसका उत्खनन का काम किया था, उत्खनन का काम किया था। कब किया था, 1961 से लेकर उनहत्तर के करीब यहाँ पर किया था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या मिले हैं, यहाँ पर जूता हुआ, जूता हुआ खेत का खेत का साक्ष्य मिला है, जूता हुआ खेत का साक्ष्य मिला है। ये पॉइंट याद रखना, एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद कर्मकांड जो होता था, कर्मकांड के साक्ष्य मिले हैं, कर्मकांड के साक्ष्य मिले हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर यज्ञ, यज्ञ के साक्ष्य मिले हैं, यज्ञ के साक्ष्य मिले हैं। यहाँ पर जो था एक दुर्ग भी मिला है। दुर्ग का मतलब क्या होता है? दुर्ग का मतलब होता है जो बाउंड्री होती है, चारों तरफ की जो बाउंड्री होती है उसको हम लोग दुर्ग बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक दुर्ग भी मिला है। तो कालीबंगा के बारे में मैंने एकदम पूरा डिटेल से बता दिया है, तो I think आप इसके बारे में समझ गए होंगे, आप कॉपी अपने नोट कर सकते हैं। अब इसको हम मिटा के आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखो राखीगढ़ी हरियाणा के हिसार जिले में है, जैसे कि मैंने आपको सब बता ही दिया है। कालीबंगा हड़प्पा सभ्यता राजस्थान में है और यहाँ से जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। धौलावीरा जो है वो हड़प्पा सभ्यता का एकमात्र, ये पॉइंट याद रखना, ये पॉइंट मैंने आपको नहीं बताया कि धौलावीरा जो है यही एकमात्र ऐसा गुजरात में स्थल है, हड़प्पा सभ्यता का स्थल है जहां पर खेल का मैदान मिला है। क्या मिला है? खेल का मैदान मिला है, ठीक है। उसके बाद है 21 नंबर क्वेश्चन है। देखो यहाँ पर जो है सिंधु सभ्यता के लोग जो हैं वो बनाने के लिए तांबे और टिन का मिश्रित करते थे। तो तांबा तांबा और टिन को मिला के क्या बनाया जाता था? सिंधु सिंधु सभ्यता के लोग तांबा और टिन को कुछ मिला के बनाते थे। ये क्वेश्चन सीपीओ में पूछा गया था, बारह उन्नीस यानी बारह दिसंबर उन्नीस दो हजार उन्नीस को पूछा गया था। तो ये बनाते थे कांसा, तांबा और मिलके क्या बनता था? कांसा बनता था। तो आपका जो बी नंबर ऑप्शन है कि आपका कांस हो जाएगा, ठीक है। तो जो सिंधु सभ्यता के लोग हैं कांस बनाने के लिए तांबे और टिन का मिश्रित करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता के हड़प्पा की खोज जो है 1921 ईस्वी में, जो कि मैंने आपको बता दिया कि दयाराम साहनी ने की थी, ये वर्तमान पाकिस्तान में है। कहाँ पर? पाकिस्तान में है। सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख केंद्र है हड़प्पा होने के कारण। देखो इसका जो आपको बताते थे कि सिंधु सभ्यता में सबसे पहले जो खोजा गया था वो कौन सा स्थल खोजा गया था? वो हड़प्पा खोजा गया था। सबसे पहले हड़प्पा खोजा गया और सबसे पहले हड़प्पा खोजा जाने की वजह से सिंधु सभ्यता का पता चला, इसीलिए सिंधु सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। क्योंकि इसी से सिंधु सभ्यता का, अगर ये न खोजा होता हड़प्पा सभ्यता, अगर हमें न, यानी हड़प्पा नाम का जगह ना मिलता अगर, तो हमें पता ही नहीं चलता कि यहाँ पे कोई सभ्यता रह भी रही थी, ठीक है। इसलिए इसको हड़प्पा सभ्यता भी बोलते हैं। तो सिंधु घाटी सभ्यता का प्रमुख केंद्र होने के कारण इसे हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं। रेडियो कार्बन, जो रेडियो कार्बन 14 जो होता है, इससे हमें पता चलता है कि कोई चीज कितना पुराना है, यानी उसके, उसका जो आयु है, उसका जो एज है वो पता चलता है। ये एक ये एक प्रक्रिया होती है एज पता करने का, ठीक है। इसके अनुसार जो हड़प्पा सभ्यता का जो काल है वो 2300 ईसा पूर्व से लेकर 1750 ईसा पूर्व तक माना जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मोहनजोदड़ो कहाँ पर स्थित है? ये आरआरबी एनटीपीसी 2021 में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो देखो मोहनजोदड़ो जो है ये कहाँ पर है? सिंध प्रांत में है। तो देखो क्वेश्चन अब मोहनजोदड़ो के बारे में आपको बता देते हैं। मोहनजोदड़ो ये हो गया हमारा गुजरात और ये हो गया हमारा, ठीक है, रफली मैं आपको बना के बता देता हूँ। ये हमारा पूरा पाकिस्तान है। इस पाकिस्तान में जो हमारा यहीं पे हड़प्पा सभ्यता है, यहीं पे मोहनजोदड़ो है पाकिस्तान में, और यहीं पे सुरकोटदा भी यहीं पे है, ठीक है। तो ये आपके जो स्थल है वो कहाँ पे है, और यहाँ पर आपका मेहरगढ़ भी आपका पाकिस्तान में ही है, ठीक है। तो मेहरगढ़ भी यहीं पे है, मेहरगढ़ में खेती के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन आता है कि मोहनजोदड़ो के बारे में आपको हम और ज्यादा बता दें तो इसकी इसकी जो खुदाई है 1922 ईस्वी में, 21 में हड़प्पा सभ्यता यानी खुदाई हुई थी और इक्कीस उन्नीस सौ बाईस में इसका हुआ था, ठीक है। इसको किसने किया था? रखाल दास बनर्जी ने किया था। रखाल दास बनर्जी ने इसको खोजा था, ठीक है। अब इसके बाद यानी मोहनजोदड़ो के बारे में मैं आपको एकदम डिटेल से बता देता हूं और साथ में आपको हम हड़प्पा सभ्यता के बारे में भी बता, यानी कि हड़प्पा के बारे में भी बता देते हैं। तो सबसे पहले हम आपको मोहनजोदड़ो के बारे में बताते हैं। ये है क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये किस नदी के किनारे है, तो भैया पहली बात तो ये सिंधु नदी किनारे है। किसकी नदी किनारे है? सिंधु नदी किनारे है। अगला क्वेश्चन पूछता है किस जिला में है मोहनजोदड़ो? पाकिस्तान में तो है, लेकिन किस जिला में है? तो अगर जिला आपसे पूछे तो जिला है आपका लरकाना जिला है, लरकाना जिला में है। और अगर पूछा जाए कि जो मोहनजोदड़ो है इसका अर्थ क्या होता है, तो सिंधी भाषा, सिंधी भाषा में मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मृतकों का टीला, मृतकों का टीला। अब क्वेश्चन पूछते हैं, अब जैसे क्वेश्चन अगर पूछ लिया जाए कि मोहनजोदड़ो में, मोहनजोदड़ो में मिला क्या क्या है, ठीक है। तो देखो मोहनजोदड़ो में सबसे पहले हम आपको बता देते हैं, देखो इसको ध्यान से सुनो, क्योंकि देखो ये सिंधु सभ्यता के एक स्थल है, यानी कि सिंधु सभ्यता के लोग सभ्य थे, और अगर सब लोग थे तो वो लोग यानी कि एक घर बना के रहते थे। सब लोग का मतलब होता है जो अस्थायी रूप से रहते थे, ठीक है। तो अगर अस्थायी रूप से रहते थे तो घर बना के रहते थे, तो घर बना के रहते थे तो यहाँ पर क्या मिला है, पुरोहित आवास मिला है। मैं आपको एकदम ट्रिक समझा रहा हूँ, एकदम सब कुछ आपको याद हो जाएगा, ठीक है। पुरोहित आवास मिला है। अब अगर आवास बना के रहेंगे तो रहेंगे तो नहाए धोएंगे, ऐसा तो है नहीं कुछ रह, नहाए धोएंगे नहीं, तो नहाएंगे तो स्नानागार मिला है, स्नानागार मिला है, ठीक है। और ये जो हर घर में स्नानागार मिला है और उस स्नानागार में कुआं मिला है। क्या मिला है? अब जो स्नानागार है, नहाएंगे तो कहीं ना कहीं से पानी निकलेगा, पानी कहाँ से निकलेगा? कुआं से पानी निकाला जाता था, तो यानी कुआं का साक्ष्य मिला है, ठीक है।
और क्या मिला है, अब कुछ ना कुछ नहाएंगे तो कुछ ना कुछ कपड़ा पहनेंगे, तो सूती वस्त्र मिले हैं, सूती वस्त्र जिसको कपास बोलते हैं, ठीक है, तो इसके साक्ष्य मिले हैं। और अगर कुछ नहाएंगे धोएंगे तो कुछ खाना खाएंगे, तो खाना खाएंगे तो यहाँ पर अन्नागार मिला है। अन्नागार का मतलब होता है गोदाम मिला है, ठीक है। और सबसे बड़ा अन्नागार यहीं पे मिला है मोहनजोदड़ो में, ठीक है। ये अन्नागार सबसे बड़ा अन्नागार था, ठीक है। तो क्वेश्चन पूछेगा सबसे बड़ा अन्नागार कहाँ से मिला है, मोहनजोदड़ो से मिला है। इसके अलावा तांबे का पूरा पूरा ढेर मिला है, तांबे का ढेर, क्वेश्चन पूछता है तांबे का ढेर कहाँ मिला है, मोहनजोदड़ो में मिला है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपका नर्तकी, जो नर्तकी है, नर्तकी भी मिला है। और नर्तकी किसका बना हुआ था, कांसे का बना हुआ नर्तकी मिला है, ठीक है। तो ये याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। इसके अलावा पशुपति शिव के साक्ष्य मिले हैं, पशुपत शिव के साक्ष्य मिले हैं। चौड़ी सड़क मिली है यहाँ पर, चौड़ी सड़क कहाँ पर मिले हैं, वो मोहनजोदड़ो में मिले हैं। सबसे ज्यादा चौड़ी सड़क यहीं पे मिले थे, ठीक है। तो I think Mohenjodaro के बारे में जो भी जानकारी थी मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर इसी पाकिस्तान में हमारा हड़प्पा भी था, तो आपको हम हड़प्पा के बारे में इसी साइड इसी समय बता देते हैं। देखो हड़प्पा जो है इसकी खुदाई 1921 ईस्वी में किसने किया था, दयाराम साहनी ने किया था, दयाराम साहनी ने किया था। उसके बाद ये है कहाँ, तो ये है हमारा पाकिस्तान में है। कहाँ पे है, पाकिस्तान में है। अब पाकिस्तान में किस नदी के किनारे है, तो ये है रावी नदी किनारे। किस नदी किनारे, रावी नदी के किनारे है, ठीक है। और किस जिला में है, अगर आपसे जिला पूछे, क्या पूछे, जिला पूछे, तो माउंट गोमरी जिला में है, माउंट गोमरी जिला में है। यहाँ पर मिला क्या क्या है, तो मिला यहाँ पर कुम्हार का चाक मिला है, कुम्हार का चाक मिला है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर श्रमिक आवास मिले हैं, श्रमिक आवास मिले हैं, श्रमिक आवास। उसके बाद यहाँ पर अन्न, यहाँ पर भी अन्नागार मिला है, लेकिन सबसे बड़ा अन्नागार हड़प्पा में भी मिला है, मोहनजोदड़ो में मिला है, लेकिन सबसे बड़ा अन्नागार कहाँ पर मिला है, मोहनजोदड़ो में मिला है। मातृ देवी, जो मातृ देवी हैं, मातृ देवी के साक्ष्य मिले हैं, मातृ देवी के मूर्ति के साक्ष्य मिले, यानी मातृ देवी की मूर्ति मिली है। उसके बाद ओखली मिला है, ओखली मिला है, ताबूत मिला है, ओखली ताबूत, आर एस थर्टी सेवन नाम का एक कब्रिस्तान मिला है, ठीक है, ये भी याद रखना। उसके बाद यहाँ पर हाथी के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है, हाथी के खोपड़ी कंकाल, हाथी के खोपड़ी या कपाल जिसको बोलते हैं, हाथी खोपड़ी या कप, क, क, कपाल जिसको बोलते हैं, ठीक है, खोपड़ी यानी खोपड़ी या कपाल इसके साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। उसके बाद अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि एक सींग वाले, एक सींग वाले जानवर कहाँ पर मिले हैं, एक सींग वाले जानवर भी यहाँ पर मिले, ठीक है। मतलब जो सींग वाले जानवर थे मुहर पर मिलते थे, ठीक है। ये कहाँ पर मिले हैं, मुहर जो होता था यानी जो सिक्का होते थे वहां जो चलाए जाते हैं मुहर जो थे, उस मुहर में एक सींग का जानवर बना हुआ था, ठीक है। तो एक सींग के जानवर भी मिले यहाँ पर, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। तो जितना भी डिटेल स्टडी था मैंने आपको पूरा सब कुछ एकदम एक्सप्लेन कर दिया है, किसके बारे में, पूरा इसके बारे में, ठीक है। तो ये कहाँ पर है, सिंध प्रांत में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। तो आ, यहाँ पर मैंने आपको सब कुछ बता ही दिया। इसका अर्थ होता है मृतकों का टीला, और इसकी खोज 1922 ईस्वी में रखाल दास बनर्जी ने किया था। यहाँ पे बहुत बड़ा स्नानागार के साक्ष्य मिले हैं, जो कि मैंने सब कुछ बता दिया आपको। अगला क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता का कौन सा शहर जो है विशिष्ट रूप से मनके बनाना, सीप काटना, धातुएं की वस्तुएं बनाना, मोहर बनाना, तराजू का निर्माण करना आदि कार्यों सहित शिल्प उत्पादन के लिए समर्पित था। आरआरबी एनटीपीसी 2021 में क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये आपका है चंदहुदड़ो। चंदहुदड़ो के बारे में हम और समझ लेते हैं। ये चंदहुदड़ो जो था, ये चंदहुदड़ो है कहाँ पर, पाकिस्तान में है। मैंने आपको अभी बताया था कि पाकिस्तान कहाँ पर है, ये हमारा हो गया यहाँ पर, ये पाकिस्तान हो गया। तो यही पाकिस्तान में चंदहुदड़ो नाम का एक जगह है, ठीक है। तो चंदहुदड़ो अब पूछा जाएगा किस जिला में है, पाकिस्तान में तो है लेकिन किस जिला में है, तो ये है नवाब शाह जिला में है, नवाब शाह जिला में। इसी जिला से आसाराम बाबा थे, ठीक है। रस, यानी कि जो नवाब शाह जिला है यहाँ पे है। इसकी खोज किसने किया था, तो खोज किसने किया था, गोपाल माजुमदार ने किया था, माजुमदार, गोपाल माजुमदार ने किया था। और ये है कहाँ, ये है सिंधु नदी किनारे है, सिंधु नदी के किनारे। किस नदी किनारे है, सिंधु नदी। देखो यहाँ चंदहुदड़ो में जो भी मिला है, जितनी भी चीजें मिली है, सब महिला से संबंधित चीजें मिली है। किससे मिली है, महिला से संबंधित चीजें मिली हैं। जैसे, जैसे कि मेकअप वाली चीजें मिली है। कैसे मिली है, मेकअप करने वाली चीजें मिली हैं, मेकअप वाली चीजें मिली हैं, आंख में काजल लगाने वाला मिला है, ठीक है। और जैसे कि मिला है लिपस्टिक मिला है, लिपस्टिक, लिपस्टिक के साक्ष्य कहाँ पर मिले हैं, तो वो आपके चंदहुदड़ो में मिले हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर गुड़िया मिला है, क्या मिला है, गुड़िया मिला है। और क्या क्या मिला है, मनका मिला है। लेकिन मनका जो थे कैसे थे, रंगीन मनका मिले हैं, रंगीन मनका मिले हैं। और सुई धागा मिला है, सुई धागा मिला है। तो सुई धागा कहाँ पर मिला है, चंदहुदड़ो में मिला है, ठीक है। और यहाँ पर कैसे मिले हैं, अलंकृत ईंटें मिली हैं। अलंकृत का मतलब होता है उसमें चित्र वगैरह बने थे, ठीक है। तो रंगीन या अलंकृत ईंटें कहाँ पर मिले हैं, चंदहुदड़ो में मिले हैं। और यहाँ पर क्या मिला है, और जैसे कि यहाँ पर कोई भी दुर्ग नहीं था, मतलब चंदहुद्रो ही एक ऐसा स्थल था जहां पर कोई भी दुर्ग नहीं था, दुर्ग रहित था। यहाँ पर दुर्ग मतलब कोई भी बाउंड्री वगैरह यहाँ पर नहीं बना हुआ था, ठीक है। तो मैंने चंदहुद्रो के बारे में भी एकदम डिटेल से आपको बता दिया। चलो अगले आगे बढ़ते हैं। तो चंदहुद्रो से मनके बनाना, सीप काटना, ये तो मैंने आपको बता दिया है। और लोथल से, लोथल तथा कालीबंगा से अग्निकुंड और यज्ञ की वेदियों के साक्ष्य मिले हैं। यज्ञ, यज्ञ के साक्ष्य मैंने आपको पहले बता दिया, ठीक है, कि आ, मिले थे कालीबंगा से। स्टुअर्ट पिगट ने जो हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी कहा है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि माइक्रोलिथ जो है इसका जो इस्तेमाल है शुरुआती इंसानों द्वारा किया गया है, यानी किन शुरुआती इंसानों के द्वारा किया गया है, ठीक है। S S C M T S 2021 में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो माइक्रोलिथ का मतलब होता है, माइक्रो का मतलब होता है छोटे छोटे, छोटे छोटे चीजों को माइक्रो बोलते हैं, और लिथ का मतलब होता है पत्थर, लिथ का मतलब क्या होता है पत्थर। तो माइक्रोलिथ जो समय था वहां पर कैसे मिलते थे, छोटे पत्थर के औजार मिलते थे, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर माइक्रोलिथ जो कि छोटे पत्थर के औजार थे जिनकी लंबाई एक से पांच मीटर सेंटीमीटर होती होती थी, जैसे ब्लेड, चैलेडोनी, एजे, एगेट, ये क्या सा, ठीक है, ये मुझे भी नहीं पता क्या क्या है, ठीक है। इनका प्रयोग जो है पाषाण काल में शुरुआती मनुष्यों द्वारा शिकार आदि करने में किया जाता था। पाकिस्तान की जो सोहन नदी घाटी से क्या क्या मिला है, चापर मिला है, चापिंग मिला है, पेबुल उपकरण, कौन कौन से उपकरण थे, ठीक है, ये सब मिले हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, मोहनजोदड़ो नाम का जो अर्थ है मृतकों का टीला है, ये किस भाषा में है? अभी मैंने आपको बताया था कि सिंधी भाषा में मोहनजोदड़ो का मतलब होता है मुर्दों का टीला या मृतकों का टीला, ठीक है। उसके बाद है सिंधु भाषा में मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मृतकों का टीला। सैंधो स्थल मोहनजोदड़ो की खोज, सबको मैंने आप इसमें जितने भी चीजें लिखा मैं आपको सब कुछ एक्सप्लेन कर चुका हूँ, इससे भी ज्यादा मैंने आपको बता दिया, ठीक है। कि 1922 ईस्वी में रखालदास बनर्जी ने किया था। मोहनजोदड़ो पाकिस्तान के सिंध प्रांत लड़काना जिला में है। बार बार वही चीज इसमें बताया जा रहा है कि शासन की, यहाँ की शासन व्यवस्था राजतंत्रात्मक न होकर जनतंत्रात्मक थी। हड़प्पा की खोज जो है इक्कीस ईस्वी में दयाराम साहनी ने किया था। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि, ये ये ऑप्शन आप ये आया, मतलब कि ये जो पॉइंट है ये आपको याद रखना है कि सिंधु सभ्यता की जो लिपि थी वो कैसा था, पिक्टोग्राफ था, यानी चित्रात्मक था। कैसा था, चित्रात्मक लिपि थी, ठीक है, ये पॉइंट याद रखना। उसके बाद अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से प्राचीन भारत की कौन सी लिपि जो है वो दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी। बीपीएससी 2019 में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। मतलब हम लोग कैसे लिखते हैं, ऐसे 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 करके लिखते जाते हैं, ठीक है, लेकिन वो लोग कैसे लिखते थे, ऐसे ऐसे लिखते थे, ठीक है, मतलब दाईं से बाईं ओर ऐसे लिखते थे। ये कौन सी लिपि थी जो ऐसे लिखी जाती थी, ये क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, ठीक है।
तो ये आपका था खरोष्टी लिपि। कौन थी थी? खरोष्टी लिपि लिपि थी, ठीक है। प्राचीन काल में खरोष्टी लिपि जो था वो दाएं से बाएं लिखी जाती थी। खरोष्टी लिपि पढ़ने का जो श्रेय है किसको जाता है? जेम्स प्रिंसेप को जाता है। या ये पॉइंट याद रखना, ठीक है, जेम्स प्रिंसेप को जाता है। अशोक के जो अधिकांश अभिलेख हैं ज्यादातर वो प्राकृत भाषा में है या ब्राह्मी लिपि भाषा में है, लेकिन एक अशोक का जो शाहबाजगढ़ी अभिलेख है और मानसेरा, मानसेहरा अभिलेख जो है ये किस भाषा में लिखी गई है? खरोष्टी भाषा में लिखी गई है। तो ये आप पॉइंट याद रखना, ठीक है। मानसेहरा और शाहबाजगढ़ी किस भाषा में लिखा गया था? खरोष्टी भाषा में लिखा गया था। उसके बाद है अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने खरोष्टी लिपि को पढ़ने का श्रेय है वो हमारे जेम्स प्रिंसेप जी ने पढ़ा था, ठीक है। सीडीएस 2018 में क्वेश्चन पूछा गया था एसएससी सीडीएस में। खरोष्टी लिपि एक प्राचीन लिपि है और ब्राह्मी लिपि की तरह है। जेम्स प्रिंसेप ने खरोष्टी लिपि को पढ़ा था, ठीक है। उसके बाद है अशोक के, ये सब आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये सब ऊपर बार बार वही जानकारी दे रहे हैं, ठीक है। तो अगला देखते हैं। उसके बाद है पाकिस्तान के किस प्रांत में स्थित जो मोहनजोदड़ो है उसका प्राचीन सभ्यता का स्थल है? तो सिंध प्रांत में है, ठीक है। तो एसएससी सीपीओ में 2019 में क्वेश्चन पूछा गया था। तो मोहनजोदड़ो जो है सिंध प्रांत में पाकिस्तान में, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि इसके खोजकर्ता कौन है? रखाल दास बनर्जी 1922 ईस्वी में खोजे थे। और मोहनजोदड़ो से प्राप्त महत्वपूर्ण स्मारक साक्ष्य हैं बृहद स्नानागार, मैंने आपको पहले बता दिया। हड़प्पा सभ्यता पंजाब सिंध पंजाब प्रांत पाकिस्तान के खोजकर्ता कौन है? दयाराम साहनी 1921 ईस्वी में हड़प्पा सभ्यता से प्राप्त महत्वपूर्ण स्मारक साक्ष्य जो है विशाल स्नानागार मिला है और उसके अन्नागार मिला है, ठीक है। उसके बाद हड़प्पा सभ्यता का समय जो है 2300 ईसा पूर्व से लेकर 1700 ईसा पूर्व रेडियो कार्बन 14 के डेटिंग के आधार पर, ठीक है। ये उसके बाद अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी की सभ्यता का जो बंदरगाह है वो किस शहर में है? तो ये तो मैंने आपको पहले ही बताया था, लोथल में है, ठीक है। एसएससी सीजीएल 2019 में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि कहाँ पर है, तो ये है लोथल में, ठीक है। ये हमारा लोथल है, यहाँ पर है, ठीक है, ये लोथल यहाँ पर है, मैंने आपको मैप में भी बता दिया है। उसके बाद है कि चलो इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। लोथल जो है अहमदाबाद गुजरात के हड़प्पा सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह था। लोथल एक डाक यार्ड जहाजों की गोदी, मैंने आपको बता दिया गोदीवाड़ा भी कहते थे, ठीक है, जहाजों की गोदी भी है। कालीबंगा गंगानगर राजस्थान के उत्खननकर्ता कौन है? बी के लाल, ये भी मैंने बता दिया, और बी के थापड़ है, ठीक है। धौलावीरा कच्छ गुजरात में, गुजरात के कच्छ में है धौलावीरा, ठीक है। इसके खोजकर्ता कौन है? जेपी जोशी, ये आप याद रखना कि धौलावीरा के जो खोजकर्ता हैं कौन है? जेपी जोशी है, जेपी जोशी है।
उसके बाद है अगला नंबर, सिंधु घाटी सभ्यता में कालीबंगा निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? तो किसके लिए प्रसिद्ध है? एसएससी सीपीओ 2017 में क्वेश्चन पूछा गया था। तो जो सिंधु सभ्यता के कालीबंगा जो है वो किस चीज के लिए प्रसिद्ध था? चट्टान की कटौती की वास्तुकला से, बंदरगाह से, कपास की खेती से, मिट्टी के पात्र थे। तो डी नंबर आपका ऑप्शन हो जाएगा मिट्टी के पात्र से, इसलिए ये फेमस था, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर मिट्टी के साक्ष्य मिले थे। चूड़ियों यानी जो चूड़ियां के अवशेष मिले हैं, ठीक है, मिट्टी कांच एवं मिट्टी की चूड़ियों के अवशेष मिले हैं यहाँ से। कालीबंगा राजस्थान के गंगानगर जिला में स्थित है। किस जिला में है? गंगानगर में। कालीबंगा प्राचीन काल में मिट्टी के बर्तनों या पात्रों के लिए प्रसिद्ध था, ठीक, किसके लिए? मिट्टी के बर्तनों या पात्रों के लिए प्रसिद्ध था। इकतीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता अपने नगर नियोजन के लिए प्रसिद्ध थी? तो सिंधु घाटी की सभ्यता थी जो अपने नगर नियोजन, नगर नियोजन का मतलब होता है सिटी, सिटी के जैसा यहाँ पर था, ठीक है, तो अपने नगर नियोजन के लिए प्रसिद्ध था। एसएससी सीपीओ 2017 में क्वेश्चन पूछा गया था। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, देखो ये क्वेश्चन बत्तीस नंबर क्वेश्चन आपके यूपी पीसीएस 2017 में क्वेश्चन पूछा गया था। यूपी पीसीएस या एसएससी में, सॉरी यूपीएससी में या फिर यूपीपीसीएस में इसी तरह के क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। कहते हैं कि एक सूची ये, ये है, एक सूची ये है, दोनों को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए जो कूट हैं उससे सही उत्तर दीजिए, ठीक है। देखो यहाँ पे हमें सूची वन ये है, सूची वन टू ये है, यहाँ पे हमें बताना है कि हड़प्पा सभ्यता है और यहाँ पर कुछ उसके साक्ष्य लिखे गए हैं सूची टू में, आपको बताना है कहाँ पे क्या मिला है, ठीक है। तो हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता में क्या मिला है? तो वैसे तो हड़प्पा सभ्यता में समाधान मिला है, ठीक है। लोथल में, लोथल में गोदी मिला है, गोदी बताया ना अभी, गोदी वारा, पत्तन या सीपोर्ट, सीपोर्ट है ना, सीपोर्ट बंदरगाह, ये सब इसको किसको बोलते थे? लोथल, ठीक है। उसके बाद कालीबंगा में क्या मिला है? जुता हुआ खेत के साक्ष्य मिले हैं, तो चौथा नंबर हो जाएगा। मोहनजोदड़ो, देखो पहला आपका ए नंबर कौन ऑप्शन सही है? ए नंबर वन नंबर से मिले मिलाप करता है और बी नंबर बी दूसरे नंबर से मिलाप करता है, सी नंबर आपका चौथे नंबर से मिलाप कर रहा है और एक ही बचा है मोहनजोदड़ो से, नर्तकी के साथ मिले, मैंने आपको पहले ही बता दिया, बता दिया था। तो डी नंबर आपका पांचवा हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका कूट बन जाएगा। अब देख लो यहाँ पर कहाँ पर है, पहला है, दूसरा है, ठीक है, ये ऑप्शन गलत हो गया, ठीक है। उसके बाद दूसरा नहीं है, तीसरा शुरू नहीं होना, पहला ये चौथा नंबर ऑप्शन बचा है, यही आपका सही हो जाएगा, ठीक है। वन टू फोर थ्री, ये यहाँ पर देख लो, वन टू फोर, सॉरी ये पांच कहाँ से लग गया, थ्री है, ठीक है, थ्री है, वन टू फोर थ्री, तो ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा।
उसके बाद यहाँ पर कुछ जानकारी है, जस्ट वन सेकेंड। हड़प्पा एवं सिंधु सभ्यता की नगरीय सभ्यता थी, ठीक है। नगर नियोजन की व्यवस्था सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता थी, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता में सीधी सड़कें थी, एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। याद रखना, हड़प्पा सभ्यता में सड़कें कैसी थी? सीधी थी और समकोण पर काटती थी। लेकिन हरियाणा में जो बनवारी था वही एक ऊट पटांग था जहां पे ऐसा नहीं था। आ, ना सीधी सीधी सड़कें थी, ऊट पटांग सड़कें थी, न नालियां ढकी हुई थी। लेकिन बाकी और जगह हड़प्पा सभ्यता में जितनी भी और जगह है, मतलब हड़प्पा सभ्यता जो था पूरा उसे बहुत ढकी, बहुत व्यवस्थित तरीके से था। ढकी हुई नालियां थी, सड़कें एकदम समकोण पर काटती थी, इस तरीके से होती थी सड़क, ऐसे ऐसे एकदम समकोण पर, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता के दो प्रमुख नगर कौन कौन से हैं? हड़प्पा और मोहनजोदड़ो है। मोहनजोदड़ो से प्राप्त जो अवशेष मिले हैं, नर्तकी की मूर्ति मिली है, कांसे की जो की बनी हुई थी, विशाल स्नानागार मिला है, मैंने सब कुछ आपको बता दिया। पशुपतिनाथ की मूर्ति बनी है, मुद्रा पर अंकित था, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पर कुछ जानकारी और है कि हड़प्पा स्थल है और इधर जो उनसे प्राप्त साक्ष्य मिले गए वो है। मोहनजोदड़ो से नर्तकी के मूर्ति मिली है, बृहद स्नानागार मिला है, जो कि आपको सब कुछ इसमें जो भी है सब कुछ मैंने आपको बता दिया डिटेल में पहले ही, ठीक है। कालीबंगा से अग्नि देव वेदिकाएं जुता हुआ खेत मिला है। लोथल से गोदी फारस की मोहर, मैंने बताया था कि फारस के मोहर से पता चलता था कि अच्छा व्यापारिक केंद्र था। हड़प्पा सभ्यता समाधान आर एस थर्टी सेवन आपको मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पर एक कब्रिस्तान मिला था, अन्नागार है, हड़प्पा सभ्यता में अन्नागार मिला है, ठीक है, समाधान मिला है। समाधान का मतलब वही होता है दफनाने की जो परंपरा होती है, ठीक है। रोपड़ कहाँ पर है? पाकिस्तान में है। कालीबंगा कहाँ पे है? राजस्थान में है। लोथल कहाँ है? गुजरात में है। आलमगीर उत्तर प्रदेश में है स्थित प्रमुख हड़प्पाई स्थल है, ठीक है। अब आपको हम बता देते हैं आगे कौन सा क्वेश्चन है, वो ये है तैतीस नंबर क्वेश्चन है कि हड़प्पा सभ्यता के किस नगर को सिंध का बाग कहा जाता था। तो सिंध का बाग जीडी में पूछा गया था दो हज़ार इक्कीस में, सिंध का बाग किसे कहा जाता था? तो मोहनजोदड़ो कहा जाता था, ठीक है। तो अगला है कि मोहनजोदड़ो को सिंध का बाग कहा जाता था क्योंकि यही सिंध प्रांत में था, तो सिंध का बाग इसे कहते थे। मोहनजोदड़ो को सिंध के नख नखलिस्तान के रूप में जाना जाता है। अब यहाँ पर हड़प्पा सभ्यता है और किस नदी किनारे जो हड़प्पा स्थल है, हड़प्पा सब यानी कि हड़प्पा सभ्यता में जो स्थल थे वो किस नदी किनारे थे वो यहाँ पर बताया गया, ठीक है। हड़प्पा रावी नदी किनारे बता दिया मैंने आपको, मोहनजोदड़ो बता बता दिया इस नदी किनारे, कालीबंगा याद रखना घग्गर नदी किनारे है, किसके? घग्गर नदी। लोथल मैंने आपको बता दिया था भोगवा नदी किनारे है। आलमगीर हिंडन नदी किनारे है। रोपड़ आपका सतलुज नदी किनारे है, कि, किसके किनारे है? सतलुज नदी के किनारे है, ठीक है।
उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता की जो विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल से घरों के कुआँ के अवशेष मिले हैं? घरों में कुआँ के अवशेष मिले हैं, वो कहाँ से? मोहनजोदड़ो में मिले हैं, मैंने आपको बता दिया था, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता का विकसित अवस्था में मोहनजोदड़ो के घरों में कुआँ के अवशेष मिले हैं, कालीबंगा राजस्थान से जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। बार बार वही जानकारी यहाँ पर दिया गया है, लोथल की जानकारी है, ये सब पढ़ना की जरूरत नहीं है, बस ये याद रखना कि लोथल की जो खोज खोज करता थे कौन थे? एस आर राव थे। कौन थे? एस आर राव थे, ठीक है, ये पॉइंट याद रखना, बाकी और सब पॉइंट मैंने बता दिया है। किस स्थल से स्थायी जीवन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं? तो प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं अस्थायी जीवन के, तो ये आपका मेहरगढ़ ऑप्शन, जीडी 2021 में क्वेश्चन पूछा गया तो आपका मेहरगढ़ हो जाएगा। भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम नौपाषाण कालिक की जो नौपाषाण कालिक जो बस्ती थी वो कौन थी? आपका मेहरगढ़ था। लगभग सात हजार ईसा पूर्व में यहाँ पर साक्ष्य मिलते हैं। ये पाकिस्तान के बलूचिस्तान प्रांत में है, पाकिस्तान में ही है मेहरगढ़, मैंने आपको मैप में बता दिया था। मेहरगढ़ से कृषि के साक्ष्य मिले हैं और पशुपालन के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। अस्थायी जीवन के प्राचीनतम जो प्रमाण हैं, जो साक्ष्य हैं, वो मेहरगढ़ से मिले हैं, ठीक है। गौरतलब है कि नवीनतम शोधों के अनुसार दक्षिण पूर्वी एशिया जो है और भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम कृषि के जो साक्ष्य मिले हैं 9000 से 7000 ईसा पूर्व में, वो लोहुरा लोहुरा देव जो कि कहाँ पर है? संत कबीर नगर उत्तर प्रदेश में यहाँ से प्राप्त हुए हैं। किसके मिले हैं? लोहुरा देव में चावल के साक्ष्य मिले हैं। किसके मिले हैं? चावल के साक्ष्य मिले हैं। यहाँ यूपी पीसीएस में एक बार क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया था, लोहुरा देव से यूपी पीसीएस में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, ये याद रखना आप। उसके बाद है अगला है कि मृण पट्टिका पर संकीर्ण सिंह सिंह युक्त देवता की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई है? तो ऑप्शन आपके हैं बनवाली से, कालीबंगा से, लोथल से, सुरकोटदा से, तो कहाँ से हुए हैं, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन हो जाएगा कालीबंगा से। कालीबं कालीबंगा जो कि आपका राजस्थान है, ठीक है। तो यहाँ पर मृण पट्टिका पर उत्कीर्ण सिंह युक्त देवता की जो मूर्ति है वो प्राप्त हुई है, ठीक। कालीबंगा से प्राप्त जो साक्ष्य मिले हैं, काली चूड़ियां मिली हैं, जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं, सात अग्नि वेदिकाएं मिली हैं, बेलनाकार मोहर मिला है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद है कि किस स्थान पर हड़प्पा कालीन रथ की एक प्रतिमा प्राप्त हुई है, तो ये दैमाबाग ऑप्शन आपको जाएगा। सीपीओ में 2017 में क्वेश्चन पूछा गया था, तो ये प्रतिमा कहाँ पर मिला है? दैमाबाग में मिला है। कहाँ पे मिला है? दैमाबाग में। उसके बाद है दैमाबाग कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। आपको हम बता देते हैं कि ये हमारा है महाराष्ट्र है और यहीं पे हमारा क्या है? दैमाबाग, तो दैमाबाग में मिला है, ठीक है।
जो कि मैंने आपको बता दिया कि जो कि एक हड़प्पाई स्थल है, रथ की मूर्ति पाई गई थी यहाँ पर। दैमाबाग हड़प्पा सभ्यता का दक्षिणतम स्थल है। कौन सा स्थल है? सबसे लास्ट में दक्षिण में यही है, ठीक है। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज क्या था? सबसे यूपी पीसीएस 2000 का उन्नीस सौ सत्तानवे में क्वेश्चन पूछा गया था, तो ये आपका जौ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन पूछ लेते हैं, यूपी पीसीएस में यहाँ से क्वेश्चन पूछते हैं, ठीक है। जौ जो है मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त किया जाने वाला अनाज था। वैश्विक रूप से सर्वप्रथम जौ की 8000 ईसा पूर्व में आसपास भूमध्य सागर एवं ईरान के मध्य स्थित पश्चिमी एशिया में मानव द्वारा उगाया गया था। किसको? जौ को उगाया गया था, ठीक है। नवीनतम शोधों के अनुसार भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम कृषि के जो साक्ष्य हैं वो कहाँ से मिले हैं? लोहुरा देव यानी संत कबीर नगर उत्तर प्रदेश से मिले हैं। यहाँ से 9000 ईसा पूर्व से लेकर 7000 ईसा पूर्व के बीच चावल के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। गौरतलब है कि इन नवीनतम शोधों के जो पूर्व भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम कृषि के साक्ष्य वाला स्थल कौन सा है? वो मेहरगढ़ है, पाकिस्तान में। प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला स्थल कौन सा है? मेहरगढ़। अगर प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला स्थल पूछे तो आपको बताना है, कृषि वाला अगर पूछे तो मेहरगढ़, अगर चावल के साक्ष्य पूछे तो आपको लोहरा देव बता देना है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। गंगा के मैदान में जो बस्ती का प्राचीनतम अवशेष है वो कहाँ पर मिला है? तो ये कालपी मिला है। कालपी कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में, यूपी में है। यूपी में किस जिला में है? जालौन जिला में है। यूपी के जालौन जिला में कालपी है, ठीक है। तो ये एक हड़प्पाकालीन नगर था जो कच्छ के रण के ये आ, सॉरी ये जो है आप इसको पढ़ लेना, वैसे तो जानकारी है तो आप पढ़ लेना। मतलब ये जो ये जो कालपी है इसके बारे में यूपीएससी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो इसके बारे में यहाँ पर मैंने नहीं बताया, ठीक है। तो ये कुछ दूसरा स्लाइड यहाँ पे चिपक गया है। उसके बाद है 40 नंबर क्वेश्चन है कि इस एसएससी सीएचएल अभी हाल ही में 10 मार्च को आपकी जो पेपर हुआ था 2023 में, उसमें पूछा गया था कि सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान कौन-कौन से शहर अस्तित्व में थे, यानी कौन-कौन से शहर थे। हड़प्पा सभ्यता था, सांची, द्वारका या मुजरिस द्वारका क्या था? तो हड़प्पा सबको आपको बताया, ठीक है। तो ये था। उसके बाद है अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन से पहले यहाँ पर कुछ जानकारी है वो पढ़ लेते हैं। उपर्युक्त विकल्पों में से एक सिंधु घाटी सभ्यता के जो दौरान हड़प्पा सभ्यता अस्तित्व में यानी अस्तित्व में था, ये वर्तमान में पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में स्थित है। सिंधु घाटी सभ्यता के जो प्रमुख स्थल हैं और उनको खोजा किसने है और महत्वपूर्ण खोज क्या है, ये आपको पूरा यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। चंदहुद्रो एनजी माजुम एन जी माजुमदार, मैंने आपको बता दिया है, पहले बता दिया, माजुमदार ने किया था। और यहाँ से वक्राकार ईंटें मिली हैं, लिपस्टिक के साथ मिले हैं। चंदूदरो मैंने बता दिया था, लिपस्टिक के साथ मिले हैं, मेकअप वाली चीजें यानी मिली हैं जो भी, ठीक है, मनके मिले हैं, ठीक है। उसके बाद है कि यहाँ पर लोथल जो है S R S R S R Rao ने इसकी खोज करता है, इसकी खोज करता है। मानव निर्मित बंदरगाह मिले हैं, चावल कबूसी मिला है, शतरंज का खेल मिला है, शतरंज का खेल मिला है यहाँ पर, ठीक, लोथल में। कालीबंगा अमलानंद घोष, अम, अमलानंद घोष ने इसकी खोज किया था। ऊंट की हड्डियां मिली हैं, लकड़ी का हल मिला है, लकड़ी का हल मिला कालीबंगा। धौलावीरा जो है आर एस विष्ट या जेपी जोशी, याद रखना जेपी जोशी, ठीक है। और यहाँ पर धौलावीरा में क्या मिला है, खेल का बहुत बड़ा मैदान मिला, ठीक है। स्वास्तिक यहाँ पर जो है आपका स्वास्तिक का सर्वप्रथम प्रयोग जो है हड़प्पा के निवासियों ने किया था। किसने किया था स्वास्तिक का सर्वप्रथम प्रयोग, किसने किया था? हड़प्पा के निवासियों ने किया था। मेसोपोटामिया के लोग हड़प्पा वासियों को मेलुहा कहा कहते थे। क्या कहते थे? मेलुहा, मेलुहा कहते थे। उसके बाद है अगला ऑप्शन है मोहनजोदड़ो निम्नलिखित में से किस सभ्यता से संबंधित है? एमटीएस में 2022 में भी क्वेश्चन पूछा गया था और 2023 में भी क्वेश्चन, यानी लगातार क्वेश्चन पूछा गया था कि मोहनजोदड़ो निम्नलिखित में से किस सभ्यता से संबंधित है। तो ये है आपका सिंधु सभ्यता से संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पर है कि मोहनजोदड़ो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में लड़काना जिले में इस नदी किनारे स्थित है। सिंधु ये तो आपको पता ही होगा, ठीक है। मोहनजोदड़ो से कांसे की नर्तकी ये भी पता है आपको, यानी कि मूर्ति बनी है जो द्रवी मोम विधि से बनी है। माया सभ्यता का संबंध मैक्सिको तथा मध्य अमेरिकी देशों से है, ठीक है। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पाकालीन नगर कच्छ के रण में खादिर बेत पर स्थित है और इसे तीन भागों में बांटा गया है? सीएचएल 14 मार्च 2023 को क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि जो कच्छ के रण में है वो कौन से है। तो कच्छ के रण में कौन सा है? धौलावीरा है। कौन सा है? मैंने आपको बताया था कि धौलावीरा कहाँ पर है? कच्छ में है। तो ऐसे याद रखो कच्छ, कच्छ में कौन सा? धौलावीरा। तो यही ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। धौलावीरा गुजरात के कच्छ में जिले में स्थित है। कच्छ एक जिला है, वहां पे है, ठीक है। ये एक हड़प्पा कालीन नगर था जो कच्छ के रण में खादिर बेत पर स्थित था। ये नगर तीन भागों में विभाजित था, दुर्गाभास, मध्यम भाग और निचला भाग था, ठीक है। धौलावीरा शहर को यूनेस्को ने भारत के चालीसवें विश्व धरोहर स्थल के रूप में घोषित किया था। इस सूची में शामिल होने वाली सिंधु घाटी सभ्यता की प्रथम साइट है, ठीक है। उसके बाद है अगला, सिंधु घाटी की सभ्यता के सभ्यता के निम्नलिखित में से किस शहर में एक बंदरगाह पाया गया है? सी एच एल 2023 में क्वेश्चन पूछा गया था। तो यानी कि आपको बताना है सिंधु घाटी सभ्यता की जो निम्नलिखित में से किस शहर में बंदरगाह था? तो लोथल में बंदरगाह था। कहाँ पे था? लोथल में बंदरगाह। लोथल एक सिंधु घाटी सभ्यता का महत्वपूर्ण बंदरगाह था। इसकी खोज जो है 1955 ईस्वी में एस आर एस आर राव ने किया था, द्वारा की गई थी। लोथल गुजरात में कैम्बे की खाड़ी, कैम्बे की खाड़ी के पास भोगवा नदी के किनारे बसी बसा हुआ है, स्थित है। लोथल से चावल की भूसी, अग्नि देवता, अग्नि वेदिकाएं आदि के साक्ष्य मिले हैं। ठीक है, अगला नंबर क्वेश्चन है आपका निम्नलिखित में से चौवालीस नंबर क्वेश्चन है कि जस्ट वन सेकंड, चौवालीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से क्या हड़प्पा वास्तुकला में एक दुर्ग के भाग नहीं थे? मतलब हड़प्पा वास्तुकला में एक दुर्ग के भाग किसमें नहीं थे? मतलब एक दुर्ग का भाग नहीं था। तो धार्मिक समारोहों के लिए अग्नि वेदिकाएं ये था, ठीक है, एसएससी सीपीओ 2022 में क्वेश्चन पूछा गया था, ये भी था। उसके बाद अनाज के भंडार, हाँ ये भी था। महत्वपूर्ण लोगों के लिए बृहद स्नानागार, हाँ ये भी था। एक यही नहीं था कि जनता के लिए आवासीय भवन, सभी जनता के लिए आवासीय भवन नहीं था। तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। कौन सा भाग नहीं था ये पूछ रहे हैं, ठीक है, तो आपको बता देते हैं। हड़प्पा सभ्यता की नगर नगर योजना विशेष रूप से विशेष प्रकार की थी। हड़प्पा सभ्यता में लगभग सभी नगर दो भागों में विभक्त थे। एक प्रथम भाग में ऊंचा दुर्ग था, ऊंचा दुर्ग था और दूसरे भाग में आवासीय भवन थे, ठीक है। जनता के लिए आवासीय भवन निचले कस्बे में स्थित थे और दुर्ग का हिस्सा नहीं था। मतलब ऐसे एक ऊपर था, ऐसे एक नीचे था, एक ऊपरी हिस्सा था, निचला, ऊपरी में दुर्ग था, नीचे दुर्ग नहीं था। तो दुर्ग किसमें नहीं था? जनता के आवासीय भवन में दुर्ग नहीं था, ठीक है, दुर्ग का हिस्सा यानी वो नहीं था। यहाँ पर सड़कें एक दूसरे पर समकोण पर काटती थी। घरों के दरवाजे मुख्य सड़कों की तरफ नहीं खुलते थे, बल्कि मुख्य सड़क से जुड़ी हुई संकरी गली में खुलते थे। देखो आपको बता दूं कि जो घरों के दरवाजे होते थे वो जैसे सड़क है, यहाँ पर मान लेते हैं घर बना है, तो यहाँ पर दरवाजा यहाँ पर नहीं था, मतलब कि जो दरवाजा होता था इधर होता था, इधर होता था, दाएं बाएं होता था, लेकिन सड़क पर दरवाजा खुलता नहीं था, ठीक है। लेकिन लेकिन जो लोथल था, लेकिन जो लोथल था, लोथल कहाँ पे था आपका? गुजरात में। यहाँ पे आपका जो लोथल था, ठीक है, लेकिन ये जो लोथल था यहाँ पे जितनी सड़क थी, सड़क के किनारे जो घर बने होते थे वो सड़क पर ही दरवाजा खुलता था। यहाँ पर दरवाजा सड़क पर ही खुलता था, ठीक है, मतलब साइड में भी खुलता था लेकिन सड़क में भी खुलता था। तो ये चीज आपको पॉइंट याद रखना है। तो I think आपको इसके बारे में पता चल गया होगा। तो देखो इसके बारे में जितने भी यानी जानकारी थी मैंने आपको बता दिया है। हड़प्पा सभ्यता के बारे में पूरा डिटेल से जितना जानकारी थी मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। जितने क्वेश्चन बन सकते थे, जितने क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए थे, वो सभी आपको दिखा दिए मैंने हैं। अब इसके बाद हम लोग आगे पढ़ेंगे अगले वीडियो में। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। अगर आप लोग वीडियो को लाइक करेंगे हमें मोटिवेशन मिलेगा, जिससे हमें और अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे और अच्छे से वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। तो आई थिंक आप समझ गए होंगे। वीडियो को शेयर जरूर करना, वीडियो को लाइक जरूर करना।